Hello friends, welcome to Quant Study. आज हमारा चैप्टर है सीरीज़, जो कि रीजनिंग का हमारा एक पार्ट है, और इसका आज हम करने जा रहे हैं पार्ट थ्री, जिसमें हम अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ के कुछ नए टाइप्स के क्वेश्चन करेंगे। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। पिछले पार्ट में जो हमने अल्फ़ाबेट सीरीज़ की थी उसमें क्या था, तीन अल्फ़ाबेट से मिलकर एक एक पार्ट बनता था, फिर नेक्स्ट पार्ट तीन अल्फ़ाबेट से मिलकर बनता था, फिर नेक्स्ट पार्ट तीन अल्फ़ाबेट से मिलकर बनता था। ऐसा ही पैटर्न फॉलो होता था और आगे हमें दिया होता था क्वेश्चन मार्क। ठीक है, तो यानी कि एक सीरीज़ को तीन चार हिस्सों में डिवाइड किया गया होता था और हमें नेक्स्ट सीरीज़ बताना हो और हमें नेक्स्ट सीरीज़ बतानी होती थी उन सीरीज़ के पैटर्न को डिकोड करके। इसमें क्या होगा, आपके पास दस पंद्रह, दस पंद्रह तो नहीं पर लगा लो कम से कम भी सात आठ अल्फ़ाबेट की एक ही लाइन होगी अल्फ़ाबेट्स की। तो उस लाइन को आपने खुद तोड़ना है और उस लाइन को आपने तोड़ना इस तरीके से है ताकि आपका जो पैटर्न है वो एक स्पेसिफिक पॉइंट के बाद रिपीट होने शुरू हो जाए। उस आठ नौ अल्फ़ाबेट्स के लाइन में कुछ अल्फ़ाबेट मिसिंग होंगे, उन मिसिंग प्लेस को आपने ऐसे अल्फ़ाबेट से फिल करना है कि जो पैटर्न की मैं आपको बात कर रहा हूँ वो एक स्पेसिफिक पॉइंट के बाद रिपीट होने शुरू हो जाए। ठीक है, अभी तक के जो हमने पढ़े उसमें हमें पार्ट्स टूटे हुए मिले होते थे, इसमें हमें अल्फ़ाबेट्स ऐसे प्लेस करने हैं कि हम उस पूरी सीरीज़ को अपने हिसाब से तोड़ें ताकि एक डेफिनेट पैटर्न एक स्पेसिफिक पॉइंट के बाद रिपीट हो। अभी आपको ये सुनने में समझ नहीं आएगा, जब आप क्वेश्चन करने लगोगे तो आपको समझ आएगा। तो ये रहा पहला question, A A B dash triple A dash B B A dash. ठीक है, ये है आपका क्वेश्चन। अब देखिए आपको ये एक ही सीरीज मिल रही है, इसमें कितने अल्फ़ाबेट होंगे देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, यानी कि बारह अल्फ़ाबेट की आपको एक ही लाइन दी हुई है। अब इन बारह अल्फ़ाबेट को आपने तोड़ना है। तोड़ोगे क्या, कम से कम दो हिस्से होने चाहिए और वो एक पैटर्न ऐसा बनना चाहिए कि वो दोनों हिस्सों में फॉलो करे, या फिर दो से ज़्यादा हिस्से भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है क्वेश्चन टू क्वेश्चन। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास तीन ब्लैंक्स हैं और ऑप्शन में भी तीन अल्फ़ाबेट्स हैं। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि पहले ब्लैंक में पहला अल्फ़ाबेट फिल होगा, दूसरे ब्लैंक में दूसरा और तीसरे ब्लैंक में तीसरा। इस सीरीज़ में आपको दो ही अल्फ़ाबेट के कॉम्बिनेशन मिलेगा। देखो एक है ए, एक है बी, यहाँ पे सी की बात नहीं चल रही, तो यानी कि इन ब्लैंक में भी या तो ए ही आएगा या तो बी आएगा। सबसे पहले हम ए ऑप्शन डाल के देख लेते हैं, जो कि हमारे बी ऑप्शन बी और डी में सबसे पहला अल्फ़ाबेट दिख रहा है। जब हमने ए ऑप्शन डाला तो हमारा पैटर्न बना A A B A A A A dash B B A dash. अब अगर आप इस पैटर्न को तोड़ना चाहो, फॉर एग्जांपल आप एक कोई भी एक पॉइंट ले लो, ये जो डैश है उसके बाद एक जो ए है इसके बाद एक पॉइंट ले लो, तो आपके पास आ गया ए ए बी ए ए, ये आ गया आपके पास पहला पार्ट, पर आपके पास दूसरा पार्ट क्या आएगा? ऐसा कोई कोई पार्ट नहीं आ रहा आपके पास, दूसरा पार्ट नहीं ना आ रहा, क्योंकि दूसरे पार्ट में ए ए तो आ जाएगा, आप डैश वाली जगह बी भी फिल कर सकते हो। तो पहले पार्ट के हिसाब से ए ए बी तक तो डेफिनेशन ठीक जा रही थी, पर नेक्स्ट जो हमने फिल किया है वहाँ पर ए है और सेकंड पार्ट में जो आएगा वहाँ पर बी आएगा, तो ये पैटर्न हमारा फॉलो नहीं होगा। तो यानी ए तो इस पोजीशन पे नहीं आएगा। हमारे पास क्या बचा इस पोजीशन पे आने के लिए? हमारे पास बचा सिर्फ बी। तो जब हम इस ब्लैंक स्पेस में बी भरेंगे तो हमारे पास कुछ हल्का हल्का सा पैटर्न आना लग जाएगा। अब हमारे पास पैटर्न बना A A B B triple A dash B B dash. अब टोटल ट्वेल्व अल्फ़ाबेट हैं। अगर हम इसको दो पार्ट में तोड़ने की कोशिश करेंगे तो पहले पार्ट में छः अल्फ़ाबेट आएंगे, दूसरे में छः। पहले हम इसको दो हिस्सों में डिवाइड करने की कोशिश करते हैं। अगर हम इसको दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे तो क्या पैटर्न बनेगा? पहले छः अल्फ़ाबेट तो हमारे पास आ जाएंगे, क्या होंगे वो? A A B B A A. तो लास्ट के छः अल्फ़ाबेट भी इसी पैटर्न के हिसाब से क्या होने चाहिए? A A B B A A, यानी कि सेकंड स्पेस में भी ए आना चाहिए और थर्ड स्पेस में भी ए आना चाहिए। ठीक है, जब सेकंड स्पेस में ए डाला हमारे पास ए ए बन गया, बी बी तो गिवन दिया हुआ है और लास्ट में भी हम ए डालेंगे तो हमारे पास एक डेफिनेट पैटर्न बन जाएगा। वो पैटर्न क्या होगा? A A B B A A A A B B A A, यानी कि इस वाली सीरीज़ को हमने सिर्फ दो हिस्सों में ही डिवाइड किया और हमारा एक जो फाइनाइट पैटर्न था वो रिपीट होना शुरू हो गया। और जैसे ही हमारा पैटर्न रिपीट हुआ हमें पता चल गया कि हमारे ये जो हमने ब्लैंक स्पेसेस भरी हैं ये करेक्ट अल्फ़ाबेट से भरी हैं और यही हमारा करेक्ट आंसर है। तो option A B A A is right answer. वैसा ही आगे next question, A B triple dash B dash double B double A dash, ये है हमारा क्वेश्चन। पांच स्पेसेस हैं, पांच अल्फ़ाबेट हैं, हम भरना शुरू करेंगे। तो इस क्वेश्चन को हम स्टार्टिंग से शुरू करने के बजाय एक चौथे पार्ट से शुरू करेंगे। ठीक है, क्यों चौथे पार्ट से हम शुरू करेंगे? क्योंकि आप देख सकते हैं कि पहले हमारे पास तीन ब्लैंक स्पेसेस हैं, तो उसमें ए भरेंगे, बी भरेंगे, फिर चेक करेंगे, फिर ए भरेंगे, बी भरेंगे, फिर चेक करेंगे, तो उसमें हमें बहुत time लग जाएगा। हम चौथे या पांचवें हिस्से से शुरू कर सकते थे। तो मैंने क्या किया, मैंने चौथा हिस्सा पकड़ा। चौथे हिस्से में हम देख सकते हैं कि हमारे ऑप्शंस में तीन जगह ए है और एक जगह बी है। तो सबसे पहले हमने बी भर दिया। क्यों? क्योंकि अगर वो ऑप्शन नहीं भी होगा तो हमारा एक ऑप्शन फटाफट से एलिमिनेट हो जाएगा। अगर ए हो इस ब्लैंक स्पेस में बी नहीं होगा तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। अगर ए होगा तो नेक्स्ट पार्ट हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, सिंपल। ठीक है, अब हमने जब इस पार्ट में बी डाला तो यहाँ पे हमें दिख गया कि बी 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 चार बार आ गया।
और इस चार बी के हिसाब से अगर हम पैटर्न बनाने की कोशिश करेंगे पूरे क्वेश्चन में तो हमारी ऐसी ओरिएंटेशन बनेगी नहीं। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में ए भी अवेलेबल है और बारह स्पेसेस में से अगर एक जगह चार आ रहे हैं तो कोई और स्पेस भी होगी जिसमें चार आएंगे, तो और कहाँ चार आने की पॉसिबिलिटी है, वो है इसी पॉइंट के बाद। अगर यहाँ पे भी B B B B B आ गए तो ये पूरा पैटर्न ही बी का बन गया, तो यानी कि इस पॉइंट पे बी नहीं आएगा, तो ऑप्शन डी जो है वो एलिमिनेट हो गया। अब हमारे पास इस पॉइंट पे सिर्फ ए ही बचा, तो ए हमने ऑटोमेटिकली फिल कर दिया। अब आपको दिख रहा है इस पॉइंट पे ए है और लास्ट स्पेस में जो हमारे पास तीन ऑप्शन बचे हैं उनमें सब में बी ही आ रहा है, तो इसमें भी हम बी भर देंगे। अब हमें सिर्फ पहले तीन अल्फ़ाबेट पे आ, काम करना है। अब आप देखते हैं इसी से एक पैटर्न बनाने की कोशिश करते हैं। हमें दिख रहा है कि क्वेश्चन में दो बी एक जगह आ रहे हैं, दो ए एक जगह आ रहे हैं और साथ ही दो बी से पहले एक ए आ रहा है, दो ए के बाद एक बी आ रहा है। तो हम आगे वाली स्पेसिस को कुछ इस तरीके से बनेंगे कि सेम पैटर्न फॉलो हो। अगर हम इसको हाफ में ही डिवाइड कर दें, यानी दो हिस्से कर दें और इसी पैटर्न को पूरा फॉलो करेंगे, जब हम इसको हाफ में डिवाइड करेंगे तो हमारा सेकंड पार्ट बन जाएगा A B B A A B. वही चीज़ अगर हम फर्स्ट पार्ट में अप्लाई करें, ए बी तो हमें दिख रहा है स्टार्टिंग में ही, अगर हम यहाँ पे बी ए ए डाल दें तो हमारा वैसा पैटर्न बन जाएगा। तो बिल्कुल हमारा वैसा ही पैटर्न बन गया जब हमने यहाँ पर बी ए ए डाला, हमारा पैटर्न फॉलो हो गया। तो हमारा सी ऑप्शन में ये चीज़ क्लियरली विजिबल है, तो हमारा सी ऑप्शन ही है हमारा करेक्ट आंसर। ये रहा हमारा next question, C dash B B A dash C A B dash A C dash A B dash A C dash. Oh my god, अब ये पांच ब्लैंक स्पेसेस हैं और पांच हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं। हम इसमें किस पॉइंट से शुरू करेंगे? यहाँ पर हमें देखिए दो बी दिख रहे हैं, ठीक है, जहाँ पर भी हमें बी दिख रहा है हम वहाँ उसको दो बी बनाने की कोशिश करेंगे, यानी इस पॉइंट और इस पॉइंट पे हम दो बी बनाने की कोशिश करेंगे। जो लास्ट ब्लैंक है वहाँ पे बी डालेंगे तो ऑब्वियस सी बात है वो बी लास्ट ऑप्शन में अवेलेबल होना चाहिए, जो कि ऑप्शन बी और डी में ही दिख रहा है, ठीक है। और इस पॉइंट पे भी हम बी डाल देंगे, तो इस पॉइंट पे जब हमने बी डाला तो हमें दिख रहा है कि ये वाला बी सिर्फ ऑप्शन बी में अवेलेबल है, तो ऑप्शन बी के हिसाब से हम सारा फिल कर देंगे। ऑप्शन बी के हिसाब से हमने सारा फिल किया तो हमारा कुछ ऐसा बन गया, C A B B A C C A B B A C C A B B A C. आपको दिखना पैटर्न दिखना शुरू हो गया। जब आपने इसको बोला ही तो आपको बोलने में ही पैटर्न दिखना शुरू हो गया। तो पैटर्न क्या दिख रहा है? पैटर्न दिख रहा है C A B B A C C A B B A C C A B B A C. तो आपने देखा कि कैसे सिर्फ एक ही ऑप्शन डाल के हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। ये दिखने में बड़ा क्वेश्चन था और हमने जस्ट डबल बी वाले पैटर्न को फॉलो किया और वैसे ही आगे बी बी फिल किया तो हमारा पूरा पैटर्न एक ही बार में बन गया, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन बी ही आ गया करेक्ट ऑप्शन।
अब आ गई कॉरस्पॉन्डिंग अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़। इसमें क्या होता है, इसमें आपको तीन सीरीज़ दी हुई होंगी या दो भी दी हुई हो सकती हैं, पर ये टोटली अलग पैटर्न की है। हमें अल्फ़ाबेट सीरीज़ के नीचे एक नंबर या कुछ भी सिंबल दिया जा सकता है, वही वैल्यू हमें असाइन करनी होती है उस अल्फ़ाबेट को, और उसके हिसाब से हमें आगे का क्वेश्चन सॉल्व करना होता है। तो ये रहा क्वेश्चन। इस वाले में तीन दी हुई हैं। सबसे पहले दिया है B double dash D double dash C A B D A C B. अब इनके नीचे चार आपको क्वेश्चन मार्क दिख रहे हैं। इन चार क्वेश्चन मार्क की वैल्यू वो होगी जो इन अल्फ़ाबेट्स के नीचे आ रही होंगी। सबसे पहले क्वेश्चन मार्क के जस्ट अबव हमें दिख रहा है डी, ठीक है। तो डी जो है उसकी वैल्यू जो होगी उसके ही नीचे दी गई होगी। क्वेश्चन में हमने ढूंढा, हमें डी के नीचे दिख रहा है यहाँ पर वन, तो लॉजिक के हिसाब से डी की वैल्यू होगी वन, यानी हमारा ऑप्शन ए या सी में से कोई करेक्ट आंसर होगा। अब हमने क्या किया, ऑप्शन ए और बी में देखा कि सेकंड पोजीशन पे जो है वो टू ही आना है। सेकंड जो सेकंड क्वेश्चन मार्क है उसकी जगह टू ही आना है, क्योंकि दोनों में टू ही है। हमें अब सिर्फ सी और बी पे काम करना है, ठीक है। तो सी हम अब देखेंगे क्वेश्चन में हमारे पास सी कहाँ है। सी के नीचे आपको दिख रहा है एक ब्लैंक स्पेस, फिर उसके नीचे फिर से ब्लैंक स्पेस, यानी कि अभी तक सी हमारा ब्लैंक है। तो हम सी पे काम नहीं करेंगे, हम बी पे आ जाएंगे। बी के नीचे आपको ए दिख रहा है। अब हम आएंगे ए, ओ हमें अब हम देखेंगे ए हमें और कहाँ दिख रहा है, ए हमें दिख रहा है यहाँ पर, और ए के जस्ट अबव लिखा हुआ है फोर, यानी ए की वैल्यू होगी फोर। तो इस छोटे वाले ए की वैल्यू अगर फोर आ रही है तो लास्ट वाले क्वेश्चन मार्क की जगह अगर हम फोर डालें तो हमें क्लियरली हमारे ऑप्शन ए में दिख रहा है कि वन टू और लास्ट वाले क्वेश्चन मार्क की जगह फोर आ गया, तो सी के नीचे सीधा सीधा आ जाना है थ्री, तो हमारा ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। वैसे ही ये रहा सेकंड क्वेश्चन, इसमें दो ही दिए हुए हैं। अब क्वेश्चन मार्क के ऊपर हमें दिख रहा है बी बी डी डी, तो हम बी और डी पे काम करेंगे। और आपने देखा कि बी के नीचे भी ब्लैंक है, डी के नीचे भी ब्लैंक है, तो इसका आंसर क्या होगा। अब देखिए यहाँ पर बी डी के अलावा एक और अल्फ़ाबेट मौजूद है जो कि है सी, और उसके नीचे क्या दिख रहा है टू, तो यानी कि टू टू जिस जिस भी ऑप्शन में होगा वो वाले ऑप्शन तो सीधे सीधे एलिमिनेट हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन सी और डी जो है वो फॉल्स है। अब हमें काम करना है बी और डी पे, पर बी और डी के नीचे तो दोनों जगह ही ब्लैंक है, और पिछले वाले क्वेश्चन की तरह इनके नीचे और कोई अल्फ़ाबेट तो है नहीं जिसको हम आगे कहीं कंपेयर करके वैल्यू निकाल सकें। ऐसे वाले क्वेश्चंस में हमें अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ को कंप्लीट करना होता है। हमें दिख रहा है कि यहाँ पर सबसे क्वेश्चन, क्वेश्चन के लास्ट में दो बी हैं, दो डी हैं, और क्वेश्चन में हमें सी भी दिख रहा है। सी को बिना डिस्टर्ब किए हम पहले दो बी और दो डी बनाने की कोशिश करेंगे। तो हमने बी यहाँ पे पहली वाली पोजीशन पे नहीं डाला, सीधा दूसरी वाली पोजीशन पे डाला। क्यों? क्योंकि अभी हम सी के करीब कोई छेड़खानी नहीं करना चाहते। ये वाली जगह फिल कर दी हमने। अब हमारे पास देख रहे हो आप सेम पैटर्न बन गया, C dash B B D D, C dash B B D D, ठीक है।
अगर हम इन खाली जगहों पर सी सी पुट कर दें तो हमारा कुछ ऐसा पैटर्न बन जाएगा C C B B D D, वैसे ही repeat C C B B D D. तो हमारे पास पैटर्न जो है हमारा सेटिस्फाई हो गया है। अब आपको दिख रहा है बी के नीचे फोर है, डी के नीचे थ्री है, हमारा बी बी डी डी है तो हमारा आंसर भी उस हिसाब से फोर फोर थ्री ही होना चाहिए, ठीक है, जो कि ऑप्शन बी में हमें नज़र आ रहा है और ऑप्शन बी ही है हमारा करेक्ट आंसर। इसी के साथ हमारा चैप्टर सीरीज़ जो है वो कम्प्लीटली एंड होता है, जिसमें मैंने आपको न्यूमेरिकल सीरीज़ भी पढ़ाई दी और अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ भी पढ़ा दी। इस चैप्टर में बस यही सब था, इसके अलावा और कुछ नहीं आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.